दोस्तो मौंक मोड के अकॉर्डिंग तरह हातों से फिसलते वे देखते रहोगे पर कुछ नहीं कर पाओगे और सच तो यह है कि 95% लोग अपनी लाइफ को इसी तरह जीते हैं बिना किसी परपस, फोकस और डिसिप्लिन के जो उन्हें बरबादी के रास्ते पे ले जाता है पर क्या हो अगर हम आपको एक ऐसा रास दोस्तों, मौंक मोड लाइफ की एक ऐसी स्टेट है जहां आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइट के हुए कुछ समय के लिए जैसे की 21 दिन, 3 महीने, 6 महीने या एक साल के लिए अपने आपको पूरी तरह से अपनी गोल्स, खुद के बैटेमेंट और खुद के लाइफ पर जाते हो जो आपके गोल्स और लाइफ परपस के बीच में आती है, यानि आपको अपनी लाइफ से उन चीजों को हटाना है जो आपके ब्रेन में डोपमीन रिलीस करती है, और उन चीजों को फॉलो करना है जो लाइफ में डिसिप्लिन क्रेट करती है, आपके टाइम का हर सिर्फ और सिर्फ आपकी psychological, physical और spiritual health के लिए use होना चाहिए, बाकि किसी भी चीज के लिए नहीं। अब आप सोच रहे होंगे, reverse ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया। Well, हाँ, बिल्कुल ये बहुत जादा है। In fact, ये इतना मुश्किल है, कि आप इसे बहुत लंबे समय तक follow भी नहीं कर पाओगे, और करने की जरुद भी नहीं है। तब ही तो हमने बोला, आपका मौंक मोड 21 दिन का भी हो सकता है, 3 महीने का भी हो सकता है, 6 महीने का भी और ज्यादा से ज्यादा एक साल का भी। अब ये आप पर depend करता है, कि आप इसे अपने goals और time के हिसाब से कब तक follow करना चाहते हो। बट शुरुआत के लिए हम recommend करेंगे कि आप इसे सिर्फ 21 दिन के लिए try करो। अगर 21 दिन बाद आपको इसके amazing results दिखने लगें, जहां आप पहले से ज़्यादा physically fit, confident, focused और discipline फिल करने लगोगे, जिसके हम guarantee लेते हैं कि आप करोगे, तब इसे और आगे continue करो। इसे start करने के लिए आपको एक set protocol को follow करना होगा, अपने monk mode को आपको अपने according design करना होगा, अपनी dream life और nightmare life के बीच का फरक जान कर। अगर आपने अपनी life को change करने का decide करा है, तो आपको बहुत ज़दा specific होके सोचना होगा, कि आप आखिर क्या change करना चाहते हो, इस life को छोड़के आप कैसी life चाहते हो, आपकी dream life कैसी है, यानि जो भी आप चाहते हो, अगर आप उससे पा लेते हो, तो आपकी कैसी feeling होगी, आप कैसा महसूस करोगे, आपकी life कैसी हो चुकी होगी, अब यहां आपको realistically और practically भी सोचना है, ऐसा नहीं के जो आपको ही practical ना लगे, और जहां पहुँचने के रास्ते आपको ही clearly ना दिख रहे हो, इसे करने का सबसे best तरीका है, अपने एक ideal को imagine करो, अपनी dream life के एक normal दि आपकी health कैसी है, आप emotionally कैसा feel करते हो, यह आपको जीतने के लिए motivate करेगा, और satisfaction of winning देगा, nightmare life, इसके बाद, जो भी आपने सोचा है, इसका opposite कर दो, और सोचो कि आप अभी अपनी life जैसे जी रहे हो, उससे वैसा ही रखते हो, कोई ज़दा बड़े changes नहीं लाते और ऐसे ही तो आज से कुछ समय बाद आपकी life कैसी होगी, सोचो अगर आपने जैसा सोचा है, वैसा हुआ ही नहीं, और आप वो life जी रहे हो, जो आप जीना नहीं चाते, तो यह होगी आपकी nightmare life, अगर lazy हो, मेहनत नहीं करते, आप अभी पूरा दिन junk food खाते हो, workout नहीं करते, तो इसस imagine करो के आज से कुछ साल बाद, सोचो के आप कितने मोटे और unhealthy हो चुके होगे, अगर आप social media और गलत चीजों से addicted हो, तो सोचो आज से 5 साल बाद आपके mind और sexual health की क्या हालत होगी, आपकी life एक nightmare बन चुकी होगी, इसलिए तो आपको इसके बारे में सोचना बहुत जरूरी ताकि आप इस mediocre और average life से डरो और इसे change कर पाओ, दोस्तों अप मानो या ना मानो, success के बारे में सोच कर आप जितना motivated फिल करते हो, हारने का डर उससे कई ज़दा strong और powerful motivation देता है, इन दोनों life के daily schedule को जानने के बाद, अब आपको अपने लिए एक आज ही से ऐसा schedule बनाना है, जिससे आप अपनी इस night में life को avoid कर पाओ, और dream life के करीब जा पाओ, और यहाँ monk mode काम आता है, जो आपके अंदर एक बहुती strong self discipline develop करता है, ताकि आप अपनी dream life को achieve कर पाओ, जैसा के author Brian Tracy भी कहते हैं, self discipline is about leaning into resistance, taking actions in spite of how you feel, living life by design, not by default, but most importantly, it's acting in accordance with your thoughts, not your feelings. Self discipline का मतलब ही है, resistance mode में जाना, आप चाहे कैसा भी feel कर रहे हो, फिर भी वो करना जो सही है, life को खुद design करके जीना, default में नहीं, और सबसे ज़रूरी, अपने thoughts section लेना, ना कि अपने feelings के according actions लेना, तो अपनी कुरसी की पेटी बांदो और monk mode में enter हो जाओ, इसके लिए करना क् Monk mode में क्या क्या नहीं करना है, आप समझ चुके होंगे, अब क्या करना है, वो समझते हैं, इस monk mode के दुरान आपको 3 non-negotiable चीजों के list बनानी है, और ये वो चीज़े हैं, जिने आपको हर दिन follow करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी, आपको ये 3 चीज़े तो करनी ही करनी है, पहली है 30 minute meditation, दूसरी exercise, किसी भी तरह की exercise, बस आपको अपनी body को किसी भी तरह के pressure में डालना है, और साती, third है एक बहुती strict healthy diet को follow करना है, अब ऐसा क्यों करना है, तो ऐसा इसलिए करना है क्योंकि ये 3 चीज़े आपकी body और आपके mind के लिए fuel की तरह काम करेगी ताकि आप पूरे monk mode के दोरान अपना best दे पाओ, आप चाहो तो अपने हिसाब से इस list में और भी कुछ चीज़े add कर सकते हो, जैसे 8 घंटी की नीन लेना, बुक पढ़ना या कुछ भी, इतना सब करने के बाद आपका monk mode का schedule कुछ इस तरह देखेगा, सुबह उठो, एक ग गंटे के deep work session करो, उसमें अपने सारे काम को finish करो, बीच बीच में 15-30 मिनट का break भी लो, पर याद रहे, no social media, चाहे आप एक student हो या working professional, आप जो भी काम कर रहे हो, सारे distractions को हटा के बहुती intense focus के साथ complete करो, ज्यादा किसी से कोई फालतू बात मत करो, अपने काम से काम रखो, पूरे दिन एक healthy protein rich diet follow करो, दिन में कम से कम 3 लिटर पानी पियो, और last रात में सोने से पहले एक book के कुछ pages पढ़ो, अगले दिन उठो और same चीज repeat करो, इससे आप कुछी time make ऐसे इंसान बन जाओगे जिसे देख के आपके आस पास के लोग भी कहेंगे, तुम पहले से जिसके बिना आपका monk mode किसी काम का नहीं, वो है एक purpose driven life, purpose driven life, दोस्तों, monk mode का ultimate goal है आपको एक purpose driven life देना, अब तक आप अपनी life में जो कुछ भी कर रहे थे, वो या तो किसी के बातों से influence हो कर रहे थे, social media, society को देख कर कर रहे थे, या फिर अपनी habits और addictions के वज़े से कर रह एक happy और successful life जीने के लिए आपको दुनिया बदल देने वाले किसी एक purpose की जरूत नहीं है, आपको बस अपनी current situation को देखना है, उससे बदलने का एक strong और powerful reason ढूंडना है, जिससे related आप अपने सारे distance लोगे, बस वही आपका purpose होगा, मान दो अभी आपको पढ़ने में problem आती ह तो आपका purpose studies में बहतर बनना होगा, आपकी health बहुत खराब है, तो आपकी life का current purpose सिर्फ और सिर्फ यही है, कि मुझे कुछ भी करके अपने आपको अपनी best shape में लाना है, या फिर आपकी financial situation ठीक नहीं है, तो इस ताइम आपका purpose है अपनी income बढ़ाना, savings करना, investments के बारे में तब जाके आप बाकी के 95% लोगों से आगे निकल पाओगे, दोस्तो हमें पूरा भरोसा है, कि मौंक मोड किसी भी person की life को 21 दिन, 3 महीने, 6 महीने या एक साल में change कर सकता है, अब अगर आपको consistent होने में प्रब्लम आती है, तो आप हमारी ये left वाली वीडियो ज़रूर तक आप आने वाली वीडियो मिस ना कर पाओ, थैंक यू फर वाचिंग